क्या आपके भी WhatsApp के अंदर यही प्रॉब्लम है कि आप किसी भी फोटो को एक बार ओपन करते हैं और उसके बाद आपका फोटो ओपन नहीं होता है? यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है openid. तो अगर आपके भी WhatsApp के अंदर यही प्रॉब्लम है या आपके भी पास यही प्रॉब्लम है कि आप अपने किसी भी फोटो को एक बार ओपन करते हैं और दोबारा आपका वो फोटो ओपन नहीं होता है, तो कैसे आप इसे दोबारा से ओपन करेंगे, कैसे आप अपने इस फोटो को रिकवर करेंगे। जैसे हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं, जैसे आपके पास पहली बार कैसा फोटो आपके सामने आ जाता है इस तरह का, और जब आप अपने इस वाले फोटो पे यहाँ पे आप एक बार क्लिक कर देते हैं तो आपके पास कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि आपका फोटो में यहाँ पे लिखा हुआ आ जाता है openid का ऑप्शन, और फिर आप इसे यहाँ पे ओपन करते हैं तो आपका फोटो ओपन नहीं होता है। तो आपका ये फोटो क्यों नहीं ओपन होता है और कैसे ये ओपन होगा, कैसे आप इसे देख पाएंगे और कैसे अपना ये फोटो रिकवर कर सकते हैं, वही मैं आपको इस video ke andar बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों आज का video कर लेते हैं स्टार्ट और जान लेते हैं कि आखिरकार WhatsApp के अंदर अपनी यहाँ पे फोटो को रिकवर कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मैं सबसे पहले बता देता हूं कि WhatsApp के अंदर एक ऐसा अपडेट भी आ चुका है कि जिसे भी आप एक बार अपना फोटो सेंड कर देते हैं और सामने वाला पर्सन उस फोटो पे क्लिक कर देता है तो दोबारा आपका फोटो दोबारा उसे देखने को नहीं मिलेगा। तो यही प्रॉब्लम है आपके WhatsApp के अंदर, जिसने आपके फोटो को यानी कि आपके पास अपना फोटो सेंड किया है, आपका जो भी फाइल हो सेंड किया है, तो उसमें उस बंदे ने प्राइवेसी ऐड किया है। तो दोस्तों प्राइवेसी ऐड करने से यह होता है कि अगर आप एक बार अपने उस फोटो को ओपन कर लेते हैं, ओपन करने के बाद दोबारा आप उस फोटो को ओपन नहीं कर सकते हैं। जैसे हम आपको यहाँ पे दिखाते हैं, आपको यहाँ पे अपने एक अकाउंट पे क्लिक करते हैं और यहाँ से मैं एक फोटो पे प्राइवेसी ऐड करके आपको दिखाने वाला हूँ। जैसे यहाँ से मैं कैमरे को क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं एक फोटो ले लेता हूँ। फोटो लेने के बाद यहाँ पे आपको वो प्राइवेसी देखने को मिल जाता है और उस बंदे ने यहीं से इस प्राइवेसी को ऐड किया है और ऐड करने के बाद यहाँ से आपको सेंड किया है। आप जैसे ही आपको सेंड किया है तो कुछ इस तरह के आपके पास फोटो आया है और यहाँ से एक बार आप अगर आपने एक फोटो को देख लिया है तो आपके पास दोबारा उसे देखने का ऑप्शन नहीं आता है। तो अब यहां पे आपको करना क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूं, कैसे आपको देखने को मिलेगा। तो यहां पे आपको सिर्फ एक ही तरीका है जैसे आपको ये देखने को मिल सकता है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, अपने उसी वाले दोस्त से, आपको अपने उसी फ्रेंड से यहाँ पे चैटिंग करना है और उससे कहना है कि यार भाई आप जो फोटो सेंड कर रहे हो उस पर आपको प्राइवेसी नहीं ऐड करना है, कुछ इस तरह का आपको फोटो सेंड करना है, आप उसमें प्राइवेसी ऐड ना कीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैंने एक बार फोटो पे क्लिक किया, दोबारा आपका फोटो हमें देखने को ही नहीं मिला है या आपका video देखने को नहीं मिला है। तो आप उससे चैटिंग करने के बाद आप यहां पे कुछ इस तरह का आप सिंपल फोटो मंगा सकते हैं बिना प्राइवेसी ऐड किया हुआ, और उसके बाद वह फोटो आप बड़ी ही आसानी से एक बार, दो बार, एक दिन बाद या दो दिन बाद या तीन दिन बाद बड़ी ही आसानी से अपने WhatsApp के अंदर देख सकते हैं। तो ऐसे आप अपने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं जो मैंने यहाँ पे आपको बताया है कि आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे आप सॉल्व करोगे, और ऐसे ही अपनी फोटो को आप रिकवर कर सकते हैं। फिर से आप उसे आप यहाँ पे चैटिंग करके आपको बिना प्राइवेसी ऐड किए फोटो को सेंड कराना पड़ेगा अपने दोस्त के साथ से। तो आप दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार ये प्रॉब्लम क्यों आती है और आपकी ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, इस video के लिए इतना ही। video पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।